नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग लखनऊ कला विद्यालय के एक और महत्वपूर्ण कलाकार सुधीर रंजन खस्तगीर जी के बारे में हम लोग बात करेंगे। लखनऊ कला विद्यालय में इनके योगदान और इनके कार्यों को देखते हुए इन्हें लखनऊ कला विद्यालय का सूर्य कहा जाता है। तो आप लोग समझ पा रहे होंगे कि ये कितने महत्वपूर्ण कलाकार हैं। इन्होंने लखनऊ कला विद्यालय में कई महत्वपूर्ण परिवर्तन किए लखनऊ कला विद्यालय के लिए और वहाँ के कला से संबंधित विद्यार्थियों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहा। दोस्तों चलिए हम लोग सुधीर रंजन खस्तगीर के बारे में डिटेल से देखते हैं। सुधीर रंजन खस्तगीर जी का जन्म 1907 ईस्वी को चटगांव बांग्लादेश में हुआ था। उस समय जब इनका जब जन्म हुआ था तो उस समय भारत हुआ करता था, लेकिन वर्तमान बांग्लादेश में इनका जन्म हुआ था, चटगांव बांग्लादेश में, और इनकी मृत्यु उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में हो गई। चल अब इनके बारे में बात करते हैं, इनकी शिक्षा। तो इनकी शिक्षा शांति निकेतन से हुई थी। शांति निकेतन रविन्द्रनाथ टैगोर जिसकी स्थापना 1901 में किए थे, उसी शांति निकेतन में इनका इनकी प्रारंभिक शिक्षा हुई कला की, और वहाँ पे अध्यापक के रूप में नंदलाल बोस जी इनके मुख्य रूप से इनके गुरु यही कहे जाएंगे। और साथ ही साथ वहाँ ये भी टीचर थे विनोद बिहारी मुखर्जी, तो कहीं ना कहीं ये भी इनके टीचर कहे जाएंगे, ठीक है, लेकिन मुख्य रूप से नंदलाल बोस। इन्होंने जब यहाँ से पढ़ाई कंप्लीट की कर ली तो उसके बाद ये कुछ समय तक शिक्षण कार्य करते हैं और बीच में ही इंग्लैंड भी चले जाते हैं। इंग्लैंड क्यों? कांस्य ढलाई की का प्रशिक्षण के लिए इंग्लैंड भी जाते हैं, ठीक है। कांस्य ढलाई के प्रशिक्षण को सीखने के लिए इंग्लैंड जाते हैं। वहाँ इन्होंने एरिक गिल से कांस्य ढलाई सीखी। एरिक गिल से इन्होंने कांस्य ढलाई विधि सीखी और फिर वापस आते हैं भारत। और इन्होंने अगर इनके शिक्षण की बात करें, शिक्षण का, तो ये दून स्कूल देहरादून में 1936 से 1955 ईस्वी तक कलाध्यापन करते हैं, 1936 से 55 तक। और कहा जाता है कि ये वहाँ के प्रथम कलाध्यापक थे, कला के प्रथम कलाध्यापक रहे हैं दून स्कूल देहरादून के। फिर उसके बाद 1956 में ये लखनऊ कला विद्यालय में आ जाते हैं और यहाँ पे प्राचार्य भी बनते हैं। और 1961 ये सेवानिवृत्त होने तक ये वहाँ पे रहते हैं और जब इनकी यहाँ से सेवा पूर्ण हो जाती है उसके बाद ये सेवानिवृत्त होकर फिर वापस शांति निकेतन चले जाते हैं और वहीं उन्नीस सौ चौहत्तर में इनका देहांत हो जाता है। ठीक है, तो आप लोग देख पा रहे होंगे इनकी यात्रा। अब इनके कुछ प्रमुख शिष्यों की बात करें तो देखिए मदन लाल नागर, रणवीर सिंह बिष्ट, अवतार सिंह पवार जैसे काफ़ी नामचीन कलाकार इनके शिष्य रहे हैं और इनके साथ और भी कलाकार होंगे तो उनके साथ भी इनका नाम जुड़ेगा। तो हम लोग देखें सुधीर रंजन खास्तगीर के बारे में प्रारंभिक जानकारी कि उन्होंने, उनका जन्म कहाँ हुआ, उनकी शिक्षा कहाँ हुई, उन्होंने किससे कांस्य ढलाई की शिक्षा उन्होंने किससे ली। प्रारंभ में वो दून स्कूल में पढ़ाते हैं, फिर उसके बाद लखनऊ कला विद्यालय में प्रधानाध्यापक बनते हैं, उन्नीस सौ इकसठ तक रहते भी हैं। रिटायर होने के बाद शांति निकेतन चले जाते हैं, वहीं पे उन्नीस सौ चौहत्तर में इनकी मृत्यु होती है। और मदन लाल नागर, रणवीर सिंह बिष्ट और अवतार सिंह पवार जैसे बड़े बड़े नामचीन कलाकार इनके शिष्य रहते हैं। चलिए आगे देखते हैं। लखनऊ कला विद्यालय में खासगी खास्तगीर जी के विशेष कार्यों को देखते हुए उन्हें लखनऊ कला विद्यालय का सूर्य का उपाधि मिली थी। लखनऊ कला विद्यालय में सूर्य की उपाधि, सूर्य जिससे सारे लोग को एनर्जी मिलती है, तो इस तरीके की भारी भरकम उपाधि खास्तगीर जी को यहाँ पे मिली थी। और इन्होंने लखनऊ कला विद्यालय में कई महत्वपूर्ण परिवर्तन भी किए थे, जिसकी वजह से इनको ये उपाधि मिली थी। और इन्हें इसके अलावा इन्हें चटक रंगों का चंचल चित्रकार भी कहा जाता है। ये भी इनके बारे में इम्पोर्टेंट एक बात है कि इन्हें चटक रंगों का चंचल चित्रकार भी कहा जाता है। कहा जाता है कि इन्हें लोक जीवन के चित्रकार के रूप में भी इनको जाना जाता है, लोक जीवन का चित्रकार। इसीलिए इनकी शैली कैसी है, भारतीय शैली, इनके शैली को भारतीय शैली भी कहा जाता है। ठीक है, इनकी शैली जो चित्रण की शैली है वो भारतीय शैली है। इनकी अगर प्रसिद्धि की बात करें तो एक मूर्तिकार और चित्रकार दोनों रूपों में प्रसिद्ध रहे हैं। अगर इन दोनों में आपको चूज करना हो तो आप सबसे पहले मूर्तिकार की तरफ जाएंगे। हालांकि इनके चित्र ज़्यादा प्राप्त होते हैं, फिर भी आप कहीं ना कहीं इनको मूर्तिकार, प्रथम मूर्तिकार मानेंगे, उसके बाद चित्रकार मानेंगे। उन्नीस सौ छप्पन में लखनऊ कला विद्यालय के इस प्रिंसिपल बनते हैं और उन्नीस सौ सत्तावन में इनको पद्मश्री की उपाधि से सम्मानित किया जाता है। और ऐसे प्रथम भारतीय कलाकार थे जिनको पद्मश्री मिला। इनके पहले किसी कलाकार को भी पद्मश्री का अवार्ड नहीं मिला था। कला में परास्नातक करने वाले भी ये प्रथम कलाकार हैं।
पीजी करने वाले भी कला से ये प्रथम प्रथम छात्र रहे हैं अपने समय के, जिन्होंने परास्नातक किया। और खस्तगीर, इनके नाम में जो खस्तगीर लगा है वो उपाधि मुगलों द्वारा इनके पूर्वजों को दिया गया था। इसका अर्थ होता है हिंदू वैद्य। ठीक है, खस्तगीर का मतलब होता है हिंदू वैद्य। तो इनके खानदान को मुगलों ने उपाधि दी थी। खस्तगीर जी के कुछ मूर्तियों की अगर बात करें तो डॉटर ऑफ द सॉइल इनकी एक प्रसिद्ध मूर्ति है। इसके अलावा विंटर, माँ और शिशु, माँ और शिशु पे तो बहुत सारे कलाकारों ने काम किया है, इनका भी है। और माँ शिशु इनका चित्र भी है। इसके अलावा अगर हम चित्र की बात करें तो यंग डांसर, ये भी इनका एक चित्र है। अमलतास पर कौवे, गुरुदेव और बापू, बिछुड़ी माँ, तूफान में यात्रा, बसंत, अधिक अन्न उपजाओ, ऐसे ऐसे विषयों पे इन्होंने कई सारे चित्र बनाए हैं। और कुछ इनके चित्र श्रृंखलाएं भी हैं, वो भी कहीं ना कहीं इम्पोर्टेंट है, जैसे बाउल डांस। और इनके अगर चित्रों के संग्रह की बात करें तो इलाहाबाद संग्रहालय, लखनऊ के भी संग्रहालयों में इनका चित्र है, राष्ट्रीय आधुनिक कला संग्रहालय में भी इनके चित्र हैं और देश के और अन्य संग्रह संग्रहालयों में भी इनके कई सारे चित्र संग्रहित हैं। तो ये रहे सुधीर रंजन खस्तगीर जी, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण कलाकार हैं और लखनऊ के कलाकारों के सीरीज में ये भी एक महत्वपूर्ण कलाकार रहे और इनके बारे में ये सब डिटेल रहा। धन्यवाद।